सो स्टूडेंट, आज की वीडियो में आपको स्क्रीन पे जो प्रोग्राम बना हुआ है इसको बहुत ध्यान से इसको देखना है, इसको पढ़ना है और उसके इसको समझना है। उसके बाद इसका आंसर आपको खुद ही कैलकुलेट करना है और जो भी आपका आंसर आता है उसे आपको इस मेरे आंसर से मैच करना है। और आ, मेरे रन करने से पहले आपको वीडियो को पॉज कर लेना है ताकि आप अपने आप को चेक भी कर सको कि आपका आंसर सही आया कि नहीं। तो मैं प्रोग्राम को पहले कंपाइल कर देता हूँ। तो मैं कंपाइल कर रहा हूँ। आप शॉर्टकट की का यूज़ कर सकते हो, ऑल्ट एफ नाइन का भी यूज़ आप कर सकते हो। और कई बार आपकी C programming में अगर आपका माउस काम नहीं करता है तो आप एक तो शॉर्टकट की आप यूज़ कर सकते हो, जैसे कि ऑल्ट एफ नाइन। और जैसे आपको अदर में सर्च करना है, जैसे रन में जाना है, सर्च में जाना है, एडिट में, फाइल में, इनमें जाना है, तो उस केस में आप देख पा रहे होंगे कैसे जाओगे आप यहाँ पे। आ, आप जो भी मेन्यू बार आपको दिखाई दे रहे हैं ऊपर, सबके आपको फर्स्ट लेटर कैपिटल दिखाई दे रहे हैं और रेड कलर में दिखाई दे रहे हैं। तो आपको ऑल्ट के साथ वो फर्स्ट लेटर आपको प्रेस करना है। सपोज जैसे मुझे रन में जाना है या कंपाइल में जाना है तो मैं ऑल्ट के साथ सी में प्रेस करता हूँ तो कंपाइल में देखिए हम जा सकते हैं। अब एरो की में से हम अप डाउन यहाँ कहीं भी जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप इनका यूज कर सकते हो। और कंपाइल करने के लिए आप डायरेक्टली ऑल्ट एफ नाइन का यूज कर सकते हैं। तो कंपाइल जैसे मैंने किया, कोई भी इसमें एरर नहीं आ रही है। तो हमारे जो भी सिंटेक्स एरर है इसमें कोई एरर नहीं है। अब आप यहाँ पे अपनी वीडियो को पॉज कर लीजिए और इसका क्या आंसर आएगा वो कहीं पे आप नोट कर लीजिए या आप अपने माइंड में इसको कैलकुलेट कर लीजिए। और उसके बाद अब मैं इसको आगे प्रोग्राम को रन करने जा रहा हूँ, उसमें क्या आंसर आता है उससे आप मैच कर लीजिएगा। तो बहुत सिंपल सा इसका आंसर आने वाला है। तो अब मैं इसको रन कर रहा हूँ तो आप देख रहे हैं इसका आंसर क्या आपके आंसर से मैच किया। तो डेफिनेटली आपके आंसर से ये आंसर मैच नहीं किया गया होगा। यहाँ पे देखिए आप रिजल्ट में आपको दिखाई दे रहा है minus three zero five three six, तो माइनस में तो आपका आंसर आना ही नहीं चाहिए था। तो ये माइनस में ये आंसर ऐसा क्यों आया है इसके लिए हम जानते हैं। तो आप लोगों का जो आंसर है ये आया होगा फाइव एट जा फोर्टी, यानी कि forty thousand minus five thousand यानी कि थर्टी फाइव थाउजेंड आपका आंसर आना आया होगा। और यही इस प्रोग्राम का आंसर आना चाहिए था, बट ये आंसर हमारा गलत क्यों आया है तो इस पे हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए इससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ दिखाता हूँ। पहले आपको थोड़ा सा Data Type के बारे में बताता हूँ। यहाँ पर Data Type है इंटीजर, इंटीजर और ए एक वेरिएबल है जिसमें हमने जिसमें हमने फाइव फाइव थाउजेंड हमने वैल्यू असाइन किया है ए को। ऐसी बी एक वेरिएबल है और इंटीजर टाइप का है। इंटीजर टाइप का मतलब है कि आ, इस वेरिएबल में हम इंटीजर टाइप की वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। ऐसे एक वेरिएबल हमने सी लिया है और इसका भी टाइप इंट है। यहाँ इनकी इसका मतलब है कि आ, हम इसमें इंटीजर टाइप की वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। चौथा एक वेरिएबल है डी, उसमें भी इंटीजर टाइप की वैल्यू को ही स्टोर किया जा सकता है। C L R S C R का हमने यूज किया है यहाँ पर। क्लियर स्क्रीन एक फंक्शन है जो कि स्क्रीन को क्लियर करता है, पुराना आउटपुट सारा क्लियर कर देता है। उसके बाद डी एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल है जिसको, जिसमें कि हमने ए इंटू बी जो स्टार है ये मल्टीप्लाई का साइन यहाँ पे होता है, तो ए इंटू बी किया है, माइनस उसमें सी की वैल्यू को माइनस किया है और जो भी आंसर हमारा आता है उसको हमने डी को असाइन कर दिया है और उस वैल्यू को हमने प्रिंट कर दिया है यहाँ पे। और गेट शेयर जो है वो स्क्रीन को होल्ड करके रखेगा, यानी कि जब आउटपुट की स्क्रीन पे हम देख रहे हैं रिजल्ट आता है तो उसको ये होल्ड करके रखता है। अब हम सबसे पहले Data Type के बारे में जानते हैं एक बार। तो देखिए Data Type सी में जो Data Type है वो दो तरीके के Data Type बेसिकली होते हैं, एक तो प्रिमिटिव और दूसरा है डिराइव्ड। तो प्रिमिटिव Data Type में जो मेन हमारे बेसिक Data Type होते हैं वो इंटीजर है तो है करेक्टर, फ्लोट और डबल। और डिराइव्ड में होते हैं array, structure, union, enum, pointer. तो ये इनके हम अभी डिस्कस नहीं करेंगे, हम जस्ट डिस्कस करेंगे इंटीजर, कैरेक्टर, फ्लोट और डबल के बारे में। तो हमारे पास जिस तरीके का डेटा है उस तरीके की वैल्यू को स्टोर करने के लिए हमारे पास Data Type यहाँ पर अवेलेबल है। जैसे कि अगर अब आपके पास न्यूमेरिक वैल्यू है तो उसके लिए आप इंटीजर टाइप का Data Type ले सकते हैं। जैसे कि आप अगर आपके पास वन टू थ्री फोर इस तरीके के जो नंबर होते हैं उनको आप स्टोर करने के लिए आप इंटीजर Data Type का यूज कर सकते हैं। अगर आपको कोई कैरेक्टर वैल्यू को स्टोर करवाना है, सपोज आपको A B C D E F G H इस तरीके की वैल्यू को स्टोर करवाना है तो आप उसके लिए कैरेक्टर Data Type को ले सकते हैं। और अगर आपके पास कोई पॉइंट वाली वैल्यू होती है, फ्रैक्शनल यानी कि पॉइंट वाली कोई वैल्यू है, जैसे सपोज 14.56 इस तरीके की कोई वैल्यू है, तो उसके लिए आप फ्लोट Data Type को यूज करोगे और फ्लोट में कोई वेरिएबल को लोगे और उस वेरिएबल में आप वो वैल्यू को आप स्टोर करवा सकते हो। अगर सपोज आपने इंटीजर कोई Data Type ले रखा है, आपने इंट ए लिया है, तो उस इंट ए में आप 14.56 को स्टोर नहीं करवा सकते, वहाँ पर वो केवल 14 ही वैल्यू उसको लेगा। तो अगर आपको पॉइंट वाली वैल्यू को स्टोर कराना है तो वहाँ पर आपको फ्लोट Data Type लेना पड़ेगा। अब डबल भी, डबल भी क्या है, पॉइंट वाले वैल्यू को डबल भी सपोर्ट करता है, बट डबल की रेंज जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। वो रेंज आपको अगले स्लाइड में दिखेगी, अगली, अगली पिक्चर में दिखेगी कि रेंज क्या होता है, कि कहाँ तक की वैल्यू को कौन सा वेरिएबल सपोर्ट करता है।
तो आप ये देखिए Data Type है, रेंज उनकी दी गई है, बाइट दिए गए हैं और उनका फॉर्मेट दिया गया है। तो सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर सिंगल कैरेक्टर लिखा हुआ है और इसकी जो रेंज दी है minus one twenty eight to plus one twenty seven यहाँ पे दी गई है और इसका जो साइज है वन बाइट है। इसका जो फॉर्मेट स्पेसिफायर है वो परसेंट सी है। अभी फॉर्मेट स्पेसिफायर क्या होता है ये भी आपको मैं बताता हूँ। अनसाइंड कैरेक्टर, तो अनसाइंड कैरेक्टर जो हम कैर के आगे अगर अनसाइंड लिख देते हैं तो फिर ये जो निगेटिव वाला साइन है, माइनस का जो साइन है, ये हट जाता है और ये नंबर जीरो से लेके 255 तक, यानी कि टोटल 256 नंबर जो होते हैं वो वहाँ तक की वो वैल्यू असाइन हो जाती है। शॉर्ट साइंड इंटीजर यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका जो रेंज है माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेके प्लस में बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक ये वैल्यू होती है। अब देखिए, यानी कि ये इंटीजर जो है, इंटीजर अगर कोई वेरिएबल है तो वो अपने में जो वैल्यू स्टोर कर सकता है वो इस रेंज के बीच में कर सकता है। तो हमारा जो आंसर आ रहा था वो थर्टी फाइव थाउजेंड आ रहा था, जो कि इसकी रेंज से एक्सीड हो रहा है, तो इसीलिए वहाँ पर वो आंसर नहीं दे रहा था और जो भी आंसर वो दे रहा था वो गार्बेज वैल्यू है। तो अब देखिए, अगर हमें वो उसी आंसर को हमें राइट करना था तो हम कैसे करते हैं, तो उससे पहले जस्ट एक बार मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ। इसको, इस पिक्चर को आप, वीडियो को यहाँ पर आप पॉज कर लीजिए और उसके बाद इन चाहे इन चीज़ों को चाहे तो आप नोट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखोगे, आपने यहाँ पर शॉर्ट इंट देखा और एक साइंड इंट देखा, तो दोनों चीज़ें सेम ही हैं और हम साइंड इंट को खाली इंटीजर लिख के भी हमारा काम चल जाता है, तो हम साइंड उसके आगे नहीं लिखते हैं। बट जब हमें अनसाइंड लिखना है तो हम इंट से पहले अनसाइंड लिखते हैं, तो वो वैल्यू जीरो से लेके पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस तक की वैल्यू को वो सपोर्ट करेगा, उतनी वैल्यू को वो स्टोर कर पाएगा। और इसका जो स्टोरेज है वो टू बाइट होता है। और जब हम अनसाइंड को यूज करेंगे तो हमारा फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंट यू रहेगा और इंटीजर के केस में परसेंट डी रहेगा। तो जैसा कि अभी आपने प्रोग्राम में देखा था परसेंट डी, तो वही यहाँ पे था। आगे अगर आप फ्लोट में देखोगे तो फ्लोट में हम और ज़्यादा वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं और फ्लोट जो है वो पॉइंट वाले वैल्यूज के लिए यूज किया जाता है, डबल भी इसी तरीके के पॉइंट वाली वैल्यूज के लिए किया जाता है। और यहाँ पर हम और ज़्यादा यूज नंबर को यूज कर सकते हैं, यानी कि इसकी स्टोरेज कैपेसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। आप यहाँ पर देख पा रहे होगे एट बाइट। इसी तरीके से लॉन्ग डबल जो होता है उसकी रेंज तो और भी ज़्यादा हो जाती है। ये जो आपको ई दिखाई दे रहा है, यानी कि ये ई की पावर है, जैसे सपोज टेन की पावर है सपोज, जैसे कि ये आपको दिखाई दे रहा है minus three point four into E की पावर थर्टी एट, यानी कि आप इसको मान सकते हो three point four into ten की पावर थर्टी एट, यहाँ से लेके plus three point four into ten की पावर थर्टी एट, ये आप मान सकते हो इसको। अब मैं आपको प्रोग्राम में इसको कैसे हम अपने आंसर को कैसे सही करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ।
तो जैसे कि आपने यहाँ पे देखा, ये हमारा प्रोग्राम था। अभी इंटीजर की वैल्यू, क्योंकि इंटीजर में जो वैल्यू है, जो भी वेरिएबल है, ये माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेके प्लस में बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक की वैल्यू को स्टोर कर सकता है। अब हमारा जो वैल्यू, हमारा जो आंसर आ रहा था वो उससे एक्सीड कर रहा है, तो हम इसको किस तरीके से सही करेंगे, यहाँ पर इंट की जगह हम अनसाइंड यहाँ पे लिख देंगे। तो अनसाइंड इंट को हम इसका यूज करेंगे और इसका जो फॉर्मेट स्पेसिफायर होता है ये परसेंट डी होता है। फॉर्मेट स्पेसिफायर का मतलब है कि यहाँ पर जैसे जो ये प्रिंट वाली वैल्यू लिखी है, result equal to minus percent D यहाँ पे जो लिखा है, परसेंट डी का मतलब है यहाँ पर रिजल्ट और इक्वल टू के बाद से कोई इंटीजर टाइप की वैल्यू आने वाली है। अब किसकी वैल्यू आएगी, वो कॉमा के बाद, कॉमा के बाद लिखा है हमने एक वेरिएबल डी, डी में जो भी वैल्यू होगी, डी में क्या वैल्यू होगी, इनको कैलकुलेट करने के बाद जो भी वैल्यू आएगी वो डी को असाइन हुई होगी, यानी कि वो वैल्यू को यहाँ पर वो प्रिंट करने वाला है। अब हम यहाँ पर क्योंकि हमने जो Data Type लिया है वो हमने अनसाइंड इंट लिया है, तो यहाँ पर हम परसेंट यू इसको कर देते हैं। और अब देखिए, अब इसको मैं हम कंपाइल कराते हैं तो कोई भी एरर नहीं है। और अब इसको इसको रन कराते हैं तो अब देखिए हमारा आंसर जो है पैंतीस हज़ार ये आ चुका है। तो आप अब समझ में आपको आ गया होगा कि इंटीजर की जो रेंज होती है वो क्या है। आ, और इसी तरीके से अगर कभी भी आपका आंसर अगर गलत आता है और तो आप ये चेक कर लीजिए कि वो जो आपका आंसर आया है क्या वो इसकी वैल्यू, इसकी रेंज के अंदर है या नहीं है। अगर उसी तरीके से अगर ये सपोज ये माइनस फाइव थाउजेंड होता तो भी हमारा आंसर गलत आ रहा होता, और क्योंकि वो यानी कि माइनस फोर्टी फाइव थाउजेंड हो जा हो जाता, तो इस वजह से वो आंसर भी गलत आ रहा होता। जैसे कि अगर मैं अभी देखूं तो अभी भी आंसर हमारा गलत आए रहेगा। तो मैं इसको चेक करता हूं तो ये देखिए, ये आपको बीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस आंसर दे रहा है। तो बीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस क्या हमारा आंसर आ रहा है, क्योंकि हमारा अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आएगा माइनस फोर्टी थाउजेंड, और माइनस फोर्टी थाउजेंड में माइनस हमें फाइव थाउजेंड और करना है, तो यानी कि माइनस फोर्टी फाइव थाउजेंड हमारा आंसर आना चाहिए था। तो ये हमें आंसर गलत दे रहा है, और आ, क्योंकि वैसे भी अनसाइंड है, यानी कि ये माइनस में तो कोई भी वैल्यू को लेगा ही नहीं। अब देखिए फिर से मैं इसको अनसाइंड को हटा देता हूँ और यहाँ से परसेंट यू को हटा के परसेंट डी कर देता हूँ, और यहाँ पे एट की जगह मैं इसको कर देता हूँ टू, यानी कि ये हो जाएगा ten thousand minus five thousand, यानी कि फिफ्टीन थाउजेंड आंसर आ जाना चाहिए माइनस में। अब देखते हैं इसको हम रन करके, तो माइनस फिफ्टीन थाउज़ेंड। तो देखिए अब हमारा आंसर जो है सही आ चुका है। तो इस तरीके से आप लोग भी अगर कभी भी इस तरीके के आपके आंसर में गलती आती है, मिस्टेक आता है, यानी कि वो कोई भी गार्बेज वैल्यू आपको शो कर दे रहा है, तो उस केस में आप ये ज़रूर चेक कर लीजिए कि आपका जो वैल्यू है वो उसकी रेंज में है या नहीं है। कई बार इस तरीके से अगर आप आ, कोई मल्टीप्लाई होगा या कहीं पर कोई भी वैल्यू आपकी जो है बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ से अपर जारी होगी तो वहाँ पे आपका आंसर गलत हो सकता है, या इसी तरीके से अगर निगेटिव वैल्यू है और वो भी इसकी रेंज से बाहर जा रहा होगा तो आपका आंसर गलत हो सकता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.
बहुत सीरियस चीज पूछना चाहता हूँ, इसमें सीधा जवाब दीजिएगा। मैं एक एक चीज़ पूछना शुरू करूँगा, क्या आपको लगता है कि विराट इस हिस्ट्री ऑफ the show में सबसे खराब और इनएफिशिएंट कैप्टन रहे? हाँ, I think efficient नहीं।